Hello everyone, welcome to my channel. तो देखिए, आज मैं फिर से आपके लिए ना एकदम यूनिक सा और अलग सा थालपोस लेके आई हूँ, जो अभी तक मैंने ना इस, आज तक जितने भी थालपोस बनाए हैं उनमें सबसे आसान और एकदम यूनिक तरीके का है। आज से पहले आपने यूट्यूब पे या कहीं पे भी इस तरह का नहीं देखा होगा थालपोस। तो ये फटाफट से हम बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने ये दोनों ही टू प्लाई की वूल ली है और जो हमारा क्रोशिया है वो 3.5 पॉइंट mm का है। तो चलिए इसे ना बनाना शुरू करते हैं। और इसे बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, ये देखिए इस तरह से इसमें ना पहले नॉट लगा लेंगे और फिर एक दो तीन चार पाँच चैन ले लेंगे और ये लास्ट वाली चैन में डाल के इसे ज्वाइन कर देंगे और फिर एक दो दो चैन लेके और यहाँ पे ना एक डबल क्रोशिया, दो, ऐसे ही हम इसमें ना ग्यारह डबल क्रोशिया बना लेंगे और एक हमारी चैन, तो टोटल बारह हो जाएँगे। तो ये बारह बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे क्या करना है। तो ये देखिए, ये हमने टोटल है ना बारह बना ली है चैन सहित, जो ये हमने चैन बनाई थी ना उस सहित, इस तरह से, ठीक है। उसके बाद में हम एक दो तीन चार, चार चैन बनाएँगे एज अ डबल क्रोशिया। उसके बाद में एक दो तीन, तीन हमारी चैन हो गई, ठीक है। अब हम फंदे ना इस तरह से लेंगे और ये इसी चैन में डालते हुए हम एक ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। फिर एक दो तीन चैन लेंगे और फिर से हम यहाँ पे है ना अगली चैन में एक ट्रिपल क्रोशिया बनाए। ट्रिपल क्रोशिया क्या होता है, देखिए दो बार हमने ये फंदे लिए क्रोशिया के ऊपर और ये अगली चैन में डाला और ये दो दो करके हम तीन बार में जो निकालते हैं वो हमारा ट्रिपल क्रोशिया होता है। फिर से तीन चैन और फिर से अगली चैन में हम ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। तो ऐसे ही हम पूरे में बना लेंगे, उसके बाद दिखाती हूँ। तो ये देखिए ऐसे ही करके हमने ना बारह इसमें ट्रिपल क्रोशिया बना लिए हैं, इंक्लूडिंग ये वाली चैन को भी गिन के। तो ये टोटल बारह हो गए। अब हमें ना लास्ट में तीन चैन लेके और ये देखिए एक दो तीन चार, ये चार जो फोर्थ वाली चैन है उसमें डाल के इसे ज्वाइन करेंगे। तो ये हमारा इस तरह से बन जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, एक दो दो चैन लेंगे और दो चैन हमारी ये ले ली हमने, उसके बाद में ये देखिए यहाँ पे ना डालेंगे। एक सेकेंड, पहले मैं आपको अच्छे से ना दिखा देती हूँ। एक पहले है ना सिंपल क्रोशिया हम इसे ना बीच में ले जाएँगे, ठीक है। तब हम यहाँ पे दो chain as a double crochet और फिर दो चैन बनाएँगे और यहीं पे डाल के एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। उसके बाद में एक दो दो चैन लेंगे और फिर से यहाँ पे डाल के एक डबल क्रोशिया और फिर से इसी पे डालेंगे एक डबल क्रोशिया, ठीक है। इस तरह से फिर से यहाँ पे दो चैन लेंगे और फिर से एक डबल क्रोशिया और एक डबल क्रोशिया, ठीक है। तो इसी तरह से पूरे में बना लेंगे। तो ये देखिए ये इस तरह से हमारा यहाँ तक बन के ना पूरा तैयार हो गया है, ठीक है। अब हम इसे यहाँ पे जो चैन हमने ली थी उसमें डाल के इसे ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। और इसके बीच में डाल के एक सिंपल क्रोशिया इस तरह से बना लेंगे। अब हमें इसमें ना क्या करना है, देखिए ये जो हमारी दो चैन थी ना, इनमें डाल के हमें एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, ठीक है, एक दो तीन, तीन चैन और फिर से इसी में डाल के हमने दो डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। अब हमें जो ये ज्वाइन करना है, ये जो दोनों डबल क्रोशिया है ना, ये बीच में डाल के इसे सिंपल क्रोशिया से ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद में हम फिर से चैन में आ गए और यहाँ पे हमें फिर से दो डबल क्रोशिया, तीन चैन और दो डबल क्रोशिया बनाने हैं, ठीक है, इस तरह से। फिर इसके बीच में डाल के इसे सिंपल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे और फिर से चैन आ गई तो यहाँ पे हमें फिर से दो डबल क्रोशिया, तीन चैन और दो डबल क्रोशिया बनाने हैं और इसी तरह से हमें ये पूरा का पूरा कंप्लीट करना है, ठीक है। तो पूरा कंप्लीट करके फिर दिखाते हैं। तो ये देखिए ये हमने ना पूरा इस तरह से बना लिया है और इसे हम जहाँ से हमने शुरू किया था वहीं पे डाल के इसे ज्वाइन कर देंगे और चाहे तो ये उनको हम यहीं कट कर देंगे, नहीं तो आगे जो हम वर्क करेंगे उसमें काम आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको कट नहीं करना है, वैसे तो कट भी कर सकते हैं। तो ये देखिए ये कुछ इस तरह का है ना बन के तैयार हुआ है। ये देखिए अब हम इसमें ना दूसरा कलर लगाएंगे। जब ये दूसरा कलर लगाएंगे ना तब इसका वर्क है ना अच्छे से आपको है ना आ, दिखाई देगा और अच्छे से समझ आएगा, ठीक है। तो इसे जो हमें ज्वाइन करना है वो यहाँ पे करना है, ठीक है। यहाँ पे ज्वाइन करके यहाँ पे मतलब जहाँ पे हमने बीच में ना तीन चैन ली थी वहाँ पे, ठीक है, इस तरह से। अब हम इसमें एक, दो, तीन, चार चार चेन लेंगे और इस तरह से डाल के यहाँ पे एक डबल क्रोशिया और एक ये चेन वाला, तो दो हो गए और ये तीन और ये चार। तो ये देखिए चार डबल क्रोशिया होने के बाद अब हमें इसमें है ना एक, दो दो चेन लेनी है और यहीं पे डाल के, इसी चेन में डाल के चार डबल क्रोशिया और बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से, ये तीन और ये चार, ठीक है। अब हम यहाँ पे एक चेन लेंगे और आगे वाली जो ये चेन है ना, तीन चेन है जो ये वाली, देखिए यहाँ पे एक चेन ली और यहाँ पे जो ये आगे वाली तीन चेन है इसमें भी सेम तरीके से करेंगे। पहले चार डबल क्रोशिया लेंगे और ये देखिए तीन हो गए और ये चार, चार डबल क्रोशिया हो गए, फिर एक दो, दो चेन और फिर से चार डबल क्रोशिया, ठीक है। तो ऐसे ही हर चेन में हम ऐसे ही बनाते जाएँगे, ठीक है। ये देखिए जैसे ये है ना, यहाँ पे बनाई, फिर ये अगले वाली जो चेन है इसमें बनाएँगे, फिर इससे आगे वाली में ऐसे ही पूरे में बना लेंगे। तो पूरे में बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये बन गया है और ये कुछ इस तरह का लगा है, ठीक है। तो ये मैं आपको दिखा दूं कि ये कुछ इस तरह का लगा है, ठीक है। अब इसके बाद हमें क्या करना है वो आप देख लीजिए। तो ये हम जहाँ पे हमने ये चेन ली थी ना, वहाँ पे डाल के ये जॉइंट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे हम फिर से तीन चेन लेंगे और ये इसके बीच में डाल के, एक सेकेंड, इसे जॉइंट करने के बाद देखिए हम जो ये चेन के जो हमने डबल क्रोशिया लिया था ना, इसमें डाल के पहले सिंपल क्रोशिया बनाएंगे, फिर हम तीन चैन लेंगे जिसे हम एज अ डबल क्रोशिया मानेंगे, ठीक है। फिर अगली चैन में डालेंगे, ये दूसरा डबल क्रोशिया हो गया, फिर उससे अगली चैन में ये तीसरा डबल क्रोशिया। तो इन चार डबल क्रोशिया के बीच में तीन डबल क्रोशिया बने हैं, ठीक है। फिर एक डबल क्रोशिया हम है ना जो दो ये दो की चेन ली थी ना उसमें डाल के बनाएंगे। अब हम इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस चेन लेंगे और फिर से इसी जो ये दो की चेन थी उसी में डाल के एक डबल क्रोशिया बना देंगे, ठीक है।
फिर अगली चैन में डाल के एक डबल क्रोशिया, फिर उससे अगले वाली चैन में एक डबल क्रोशिया और फिर उससे अगले वाली चैन में एक डबल क्रोशिया। तो देखिए चार डबल क्रोशिया इधर हो गए और चार ही हमारे इधर हो गए, ठीक है। उसके बाद में हम देखिए अगले वाले पे जाएंगे और ये देखिए फर्स्ट वाले डबल क्रोशिया और सेकंड के बीच में डाल के हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर उससे आगे वाले में एक डबल क्रोशिया, फिर उससे आगे वाले में एक डबल क्रोशिया, ठीक है। फिर जो ये चैन थी उसमें डाल के एक डबल क्रोशिया और एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस चैन लेंगे और फिर से इसी दो चैन में ही डाल के एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। इस तरह से ये देखिए, ठीक है। और फिर हर ये जो चैन है आगे वाली, इन सब में डाल के एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे, ठीक है। अब अगले वाले पे आ गए, इसमें भी हम अगली इसमें जाएंगे, ये फर्स्ट वाले डबल क्रोशिया और सेकंड के बीच में, वहां पे डाल के एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, ये दो और ये तीन, और फिर जो चैन है उसमें डाल के फिर से एक डबल क्रोशिया, फिर से यहाँ पे दस चैन लेंगे और फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए कुछ इस तरह का हमारा ये दिखाई देगा। ये देखिए यहाँ पे भी हमारे चार डबल क्रोशिया हो गए, दस चैन हुई और फिर चार डबल क्रोशिया, फिर ये चार डबल क्रोशिया, दस चैन, चार डबल क्रोशिया, फिर अगले वाले में हम गए, यहाँ पे भी चार डबल क्रोशिया बनाई और अब हम यहाँ पे दस चैन बनाएंगे और फिर से चार डबल क्रोशिया। तो ऐसे ही हम ये ना पूरे में बना लेंगे। तो पूरे में बना के फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये पूरे के पूरा हमने इसी तरह से है ना बना लिया है और अब हम इसे है ना यहाँ पे ज्वाइंट कर देंगे, ठीक है। ज्वाइन करके इसे यहीं पे छोड़ देंगे और पीछे से जो हमने ना ये छोड़ा था, जो दूसरा कलर हमने छोड़ा था, उसे हम इस तरह से चैन बनाते हुए ऊपर की साइड ले आएंगे। चैन इसलिए बनाएंगे क्योंकि है ना ये उतनी इसमें है ना जब हम यहाँ पे ज्वाइन करेंगे तो ये वो नहीं होगा, परेशान नहीं करेगा और ये आराम से है ना निकल जाएगा। तो इसे पीछे कर देते हैं और ये चैन हमें उतनी ही लंबी बनानी है जितनी हमारी इस वाली चैन तक, जो ये हमारी दस चैन बनाई है ना, इस चैन तक आ जाए, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे हम तीन चैन लेंगे और फिर डबल क्रोशिया बनाना शुरू करेंगे। तो इसमें जो हमें डबल क्रोशिया बनाना है वो हमें देखिए एक तो चैन हो गई, एक तो इसे गिनेंगे और तीन और हमने बना लिए तो चार हो गए। अब ये पाँच छ और ये सात, ठीक है? उसके बाद में एक, दो, तीन तीन चैन लेंगे और फिर से हम सात डबल क्रोशिया बनाएँगे इस तरह से। तो ये दो हो गए, ये तीन, चार, पाँच, छ और ये सात, ठीक है? हमने सात बना लिए हैं। उसके बाद में हमें क्या करना है, देखिए अगले वाली जो ये चैन है ना, इस पे जाएँगे और यहाँ पे हम इस तरह से बिना चैन लिए ही ऐसे डबल क्रोशिया बनाना शुरू करेंगे। और इसमें जो हमें डबल क्रोशिया बनाने हैं वो हमें सात डबल क्रोशिया, तीन चैन और फिर सात डबल क्रोशिया, इस तरह से ही हमें पूरे में बनाते जाना है, ठीक है। जैसे हमने ये सात डबल क्रोशिया, तीन चैन और सात डबल क्रोशिया बनाई है ना, तो यहाँ पे भी ऐसी ही बनाएँगे, सात डबल क्रोशिया, तीन चैन और सात डबल क्रोशिया। फिर अगली चैन पे जाएँगे और इसमें भी सेम तरीके से बनाएँगे। तो पूरे में बना लेते हैं, फिर दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए, ये हमारा है ना, इस तरह से हमने पूरी की पूरी लाइन बना ली है, ठीक है। ये इसी तरह से। और मैं अगर आपको इसमें ना डिज़ाइन बताऊं कितने बने हैं, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, इसमें हमारे टोटल जो बने हैं वो बारह डिज़ाइन बने हैं, ठीक है। तो इसी तरह से इन्हीं बारह डिज़ाइन को हम आगे अब कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो इसी तरह से अब हमें ना इसे यहीं पे देखिए, जहाँ से हमने ये शुरू किया था, एक मिनट में खोल के दिखा देती हूँ आपको। देखिए ये यहाँ पे ना बनाने के बाद अब हम इसे ना जहाँ पे हमने चैन बनाई थी ये वहाँ पे डाल के इसे इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। और ज्वाइन करके अब हम यहाँ पे ना येलो वाली ऊन ले लेंगे, यानी कि जो हम दूसरा कलर लगा रहे हैं वो, ठीक है। तो ये नीचे से हम ऐसे ले लेंगे और यहाँ पे भी अब हमें ऐसे चेन बनानी पड़ेगी ऊपर तक लाने के लिए, ठीक है। तो इसमें ना देखिए जो ये बीच में ना आए, क्योंकि सिर्फ यही एक ऐसी जगह होगी जहाँ पे ये ना देखिए इस तरह से बीच में आ सकती है। तो हम इसमें क्या करेंगे, इसमें पहले ना दो चेन बना के और इधर जो हमने चेन बनाई थी उसमें डाल के इसे ना ज्वाइन कर लेंगे इस तरह से, ठीक है। और उसके बाद में फिर से चेन बना के ऊपर की साइड ले आएंगे। तो ये इस तरह से कम दिखाई देगी, ठीक है, क्योंकि ये सिर्फ ये ही एक ऐसी जगह होगी जहाँ पे ये दिखाई दे सकती है। तो अब हम इसमें डाल के देखिए, जो हमारा ये फंदा था ना, जो ये आ, ये मर्जेंटा वाली उनका था, उसमें डाल के इसे ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है? ज्वाइन करने के बाद एक, दो, तीन, चार, सॉरी, तीन चैन लेंगे और तीन चैन लेने के बाद हम ये यहाँ पे एज अ एक डबल क्रोशिया होगा, फिर आगे वाली चैन में डालेंगे और वहाँ पे हम ऐसे डबल क्रोशिया बनाना शुरू करेंगे, ठीक है? हर एक चैन में हमें एक एक डबल क्रोशिया बनाना है। तो ये हर एक चैन में डालते हुए एक एक डबल क्रोशिया बन रहा है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः बन गए। और अब जो ये हमने तीन चैन ली थी, इनमें हमें एक, दो, दो डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर से तीन चैन लेंगे और इधर साइड इसी चैन में डालते हुए हम दो डबल क्रोशिया और बना लेंगे, ठीक है। उसके बाद में हर एक चैन में डालते हुए एक एक डबल क्रोशिया बनाएँगे। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। ये यहाँ तक हमारा बन गया। बनने के बाद देखिए जो ये बीच वाली ये चैन है ना, ये इसमें हमें नहीं बनाना है। बस इस बात का हमें ध्यान रखना है कि जहाँ पे ये जॉइंट हो रहा है ना, वहाँ पे हमें नहीं बनाना है डबल क्रोशिया, ठीक है। और फिर हम सब में इसी तरह से डबल क्रोशिया बनाते जाएँगे। देखिए इस तरह से ये डबल क्रोशिया हो गया। और फिर हम चैन पे आ जाएँगे तो यहाँ हम दो डबल क्रोशिया बनाएँगे, तीन चैन लेंगे और फिर से दो डबल क्रोशिया बनाएँगे, ठीक है। फिर से यहाँ पे है ना डबल क्रोशिया बनाते जाएँगे और डबल क्रोशिया बना के सेम तरीके से बीच में हम नहीं बनाएँगे और इसे पूरा बना लेंगे। देखिए इस तरह से, देखिए आप देखिए ना अच्छे से समझ पाएँगे। और मैं आपको देखिए, अगर आपको समझना है तो मैं आपको ये बता दूँ कि ये जो हम बीच में यहाँ पे बनाएँगे ना, यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ये आठ हमारी है ना डबल क्रोशिया बनेंगी, क्योंकि दो हमने इधर बनाई है एक साइड में, ठीक है, दो इधर बनाई है और छह ये इनके बीच में बनी है, तो ये आठ हो गई। फिर हम दूसरी साइड जाएँगे, देखिए यहाँ पे नहीं बनाएँगे, इधर भी हमारी ऐसे ही एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ बनी है, ठीक है। तो ऐसे ही हमारी, क्योंकि यहाँ पे हमारी सात थी तो यहाँ पे हमारी आठ हो गई हैं। फिर इससे ऊपर वाली लाइन में एक साइड में ही नौ हो जाएँगी, फिर दस, फिर ग्यारह, ऐसे ही ये बढ़ता चला जाएगा, ठीक है? अगर आपको है ना मेरे समझाने में ना थोड़ा सा भी कहीं डाउट लगता है या कुछ भी समझ नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट कर लेना। मैं हर कमेंट का जवाब देती हूँ और आपको है ना और अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगी, ठीक है? तो ये इतना ही आसान है, इसी तरह से हम हर एक लाइन में बनाते जाएँगे। और एक लाइन हम इस कलर की, एक इस कलर की, क्योंकि ये दो कलर में ना डिज़ाइन तो ये देखिए, इस तरह से मैंने ना ये पूरा का पूरी है ना बना के तैयार कर लिया है। इसमें मैंने ना आपको बताया ही था किस तरह से हम ये बना रहे थे, ऐसी बढ़ाते हुए हमने बनाया है। और लास्ट में मैंने तीन लाइन येलो से की है। मेरे पास येलो कलर ज़्यादा था तो मैंने येलो से की है। आपके पास अगर कलर कोई सा ज़्यादा हो तो आप वो ले सकते हैं, नहीं तो आप क्या कर सकते हैं कि है ना एक दूसरे कलर में और एक दूसरे कलर में इस तरह से आराम से बना सकते हैं, ठीक है। तो इसमें ना देखिए ये काफ़ी बड़ा और सुंदर सा है ना पूरा बन के तैयार हुआ है। आप खुद भी देख सकते हैं कि इसमें ना ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा था और ये काफ़ी जल्दी बन गया था। अब मैं आपको इसमें बता दूं कि है ना लास्ट में इसके बॉर्डर बनाने के लिए वैसे तो आप इसे ऐसे भी छोड़ सकते हैं तो ये काफ़ी सुंदर लग रहा है, क्योंकि इसके देखिए इस तरह से है ना नॉट बनी हुई है और ये काफ़ी अच्छा लगता है। लेकिन अगर आपको इसका बॉर्डर भी बनाना है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा बॉर्डर बनाना था हल्का सा, तो इसमें ना बॉर्डर बनाना शुरू करते हैं। और मैंने इसमें मैं आपको बता दूं कि इसके यहाँ से डिज़ाइन शुरू करने के बाद मैंने इसमें देखिए ये वाली एक दो तीन चार पाँच छः छः लाइनें बनानी है, बनाई है। और अगर आपको है ना ज़्यादा बनानी है, मतलब बहुत बड़ा बनाना है, तो आप सात आठ नौ ऐसे ना ज़्यादा लाइनें बनाते चले जाइए तो ये काफ़ी बड़ा हो जाएगा। मेरे लिए ये काफ़ी था और मुझे ये इतना ही बड़ा चाहिए था तो मैंने ये इतना बनाया। अगर आपको मतलब परात के लिए या ज़्यादा बड़ा चाहिए तो आप इसे बड़ा बना लीजिए, इसकी लाइनें बढ़ा लीजिए, ठीक है। तो ये देखिए अब हम ये दूसरा कलर ले लेंगे और इसे इस तरह से इसमें ना ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। फिर हमें क्या करना है, देखिए इसे पीछे की साइड में डालना है, ये निकालना है और यहाँ से ना दोनों फंदों को निकाल देंगे। देखिए ये इस तरह से पीछे की साइड में डालेंगे, फंदा लेंगे और इन दोनों फंदों को एक साथ निकाल देंगे, ठीक है। ये देखिए फिर से पीछे की साइड वाले चेन में डालेंगे, दो फंदे हो गए और इन दोनों को निकाल दिया इस तरह से, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हम ये बनाते जाएंगे, ठीक है। तो ये अब हम ऊपर है ना चैन पे आके हमें क्या करना है वो मैं दिखाती हूँ आपको अभी। ये देखिए इस तरह से हमने ये बना लिया है।
और अब हम ये चैन पे आ गए हैं। इस तरह से पहले चैन में डाल के एक बना लेंगे और इसके बाद हमें क्या करना है, देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात चैन लेंगे और ये यहीं पे डाल के इस तरह से सिंपल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात चैन लेंगे और इसी में डाल के इस तरह से निकाल लेंगे। ये दो हो गई। फिर इसी में सात चैन बनाएँगे और इसी चैन में डाल के हम ये निकाल लेंगे। तो ये हमें यहाँ पे ना तीन बनाने हैं इस तरह से, ठीक है। फिर हम हर एक फंदे में डालते हुए सेम वैसे ही करना है जैसे हम पहले करते हुए आ रहे हैं, ठीक है। तो ये पूरा इसी तरह से बना लेंगे और ये देखिए ये बॉर्डर इसका इस तरह से बना है। तो ये पूरे में बस ये जो हमारी यहाँ पे चैन होंगी ना, इन्हें हम यहाँ पे भी देखिए यहाँ पे आके चैन में फिर से इस तरह से ही बनाना है, नहीं तो ऐसे ही पूरे में बनाते जाएँगे। तो ये पूरे में बना के फिर मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए हमारा थालपोस पूरा हो चुका है ऑलमोस्ट। ये बहुत सुंदर लगा है और इसमें ना अगर आपको और भी कुछ करना है तो वो मैं आपको एक तो पहले ही बता चुकी हूँ कि आप है ना ये लाइन बढ़ा लीजिए तो वो लगेगा, लेकिन आप अगर इसे इतना भी ऐसे भी रखेंगे, क्योंकि मैं इसे काफ़ी दूर से आपको दिखा रही हूँ जिससे पूरा का पूरा ये दिख सके आपको, तो ये है ना मतलब अगर देखा जाए तो ये काफ़ी बड़ा है। मैं एक बार आपका इसका मैनेजमेंट दिखा देती हूँ। तो ये देखिए ज़रा, मैं आपको दिखा दूँ कि ये अगर इस कोने से इस कोने तक ऐसे नापेंगे तो ये अट्ठारह, ये देखिए अट्ठारह इंच हमारा बैठ रहा है। अगर हम एक सेकंड देखें, बिल्कुल बीच वाले से ऐसे करके नापेंगे, ये ये देखिए तो ये पूरा 18 इंच हमारा आ रहा है। तो 18 इंच काफ़ी बड़ा होता है, लेकिन कुछ को ज़्यादा बड़ा ना बड़ा बनाने के लिए मैंने आपको बताया ही है कि ये कितना आसान है और कितनी आसानी से आप इसे बना देंगे। इसकी सबसे अच्छी जो चीज़ है वो ये है कि इसका जो ये वाला पोर्शन है ना, ये बहुत अच्छा लगता है, ऐसे लटके हुए ना काफ़ी अच्छा लगता है और ये काफ़ी सुंदर भी है। तो चलिए आपको ये कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और मैं ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लाती रहती हूँ, तो आप मेरे चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिले।
तो चलिए मिलते हैं अब ऐसी ही कोई नई वीडियो के साथ। Bye everyone and thanks for watching. Enjoy this video. Bye.